तो वार्ड सदस्य यदि काम करना चाहते हैं तो वार्ड सदस्य को काम करने का और मुखिया को काम करने का जिम्मेवारी नहीं है। हम लोग जनसेवक हैं, हम लोग काम करने के लिए अधिकृत नहीं हैं, कानूनी रूप से यह अवैध होता है। काम करता है सरकारी कर्मचारी अभिकर्ता के रूप में, तो वार्ड सदस्य का काम करने का कहाँ बात। व्यक्तिगत रूप से खुलेआम आम सभा में, जनसभा में बराबर कहते रहा हूँ कि हमारे जो भी जनप्रतिनिधि महोदय कार्य करना चाहते हैं वह लेबर की बात जो है मनरेगा से कार्य प्रारंभ करें, हम उनको योजना दे रहे हैं। इसमें कतई
रूप से जब हम नहीं कर सकते हैं और सहयोगी तो सहयोगी तो आम जनता है, वहाँ बहुत से जनता लोग के कार्य करा रहे हैं और जनता के देख रेख में हो रही है कि काम की गुणवत्ता में थोड़ा भी परेशानी हो आप लोग काम रोक दीजिएगा। और संबंधित बीडीओ को, संबंधित डीएम साहब को लिखिए खुल के, यह मेरा फरमान है कि आप खुल के लिखिए, काम की गुणवत्ता पर ध्यान देने का काम मुखिया।
तो हमसे पूछने के बजाय और जनप्रतिनिधि से पूछने के बजाय जनरल पब्लिक से जब पूछिएगा, गरीब गुरबों से पूछिएगा, तो उसका तहकीकात पता लगेगा कि इस पंचायत का क्या विकास है, उसका कसौटी वो कर सकते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। धनडीहा पंचायत में है और हम यदि आपको बताना चाहें धनडीहा पंचायत तो लगातार सुर्खियों का विषय बना हुआ है। चूँकि भोजपुर जिला में धनडीहा पंचायत सुर्खियां इसलिए बटोर रहा है कि यहाँ पे मुख्यमंत्री जी का आना हुआ था और कहीं ना कहीं इस पंचायत की वो हैसियत रही होगी या कुछ ना कुछ तो ज़रूर है। जिस तरह यहाँ पे मुख्यमंत्री समाधान यात्रा में आए थे, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी आए थे, अब बहुत ही सुंदर तरीके से, विधिवत तरीके से यहाँ के लोगों ने सम्मान भी दिया। हमारे साथ मुखिया जी हैं धीरेन्द्र प्रताप सिंह जी, ऐसे कारू सिंह के नाम से लोग इनको जानते हैं। इनसे हमारे कुछ सवाल हैं जो कि करने हम आए हुए हैं और निश्चित तौर से एक अच्छे मुखिया जाने जाते हैं, फिर भी ये सवाल क्यों है, हम इनसे बात करेंगे। मुखिया जी, सबसे पहले स्वागत है हमारे चैनल में। तमाम दर्शक इस वक्त आपको देख रहे हैं। लगातार चर्चा का विषय धनडीहा पंचायत शुरू से ही रहा है, लेकिन मुख्यमंत्री जी के आने से और भी थोड़ा सा चर्चा का विषय बन गया है। बहुत लोग तारीफ कर रहे हैं इस पंचायत का, लेकिन कहीं ना कहीं एक सवालों के घेरे में आप आ रहे हैं। आपके वार्ड सदस्य लोगों का कहना है कि मुखिया जी हम लोगों पर ध्यान नहीं देते हैं, वार्ड सदस्यों को कहीं भी किसी तरह का कोई रोल नहीं है। तमाम नाराज़गी वार्ड सदस्यों में देखी जा रही है। क्या बताना चाहेंगे आप?
सबसे पहले आप सभी को अंतःकरण से धन्यवाद आप मीडिया लोगों को, क्योंकि मीडिया एक बहुत बड़ा अंग होता है और अपने सभी जनप्रतिनिधि महोदय एवं महोदया, चाहे वो पंच के हों चाहे हमारे वार्ड सदस्य हों सदस्या हों, उन सभी को इस पूरे पंचायत की ओर से उनके सहयोग के लिए भी धन्यवाद। आप कह रहे हैं कि उनमें आक्रोश है, मैं इसका खंडन करता हूँ पूरी तरह से। हमारे वार्ड सदस्य कर्मठी हैं और सहयोगी हैं। हर कार्यक्रम में, जैसे अभी वर्तमान में समाधान यात्रा में हमारे मुख्यमंत्री जी का आगमन हुआ, सभी जनप्रतिनिधि, पंचायत समिति हो चाहे वार्ड सदस्य हो, एकजुट होकर उसमें सहयोग किए हैं और इसी का प्रतिफल है कि शांतिपूर्ण यह यात्रा संभव हो सका। तो हम इस पर कैसे कहें कि हमारे वार्ड सदस्य प्रतिकूल है।
अच्छा, वार्ड सदस्यों का कहना है कि हमें काम करने का मौका नहीं मिल रहा है, हमें कहीं ना कहीं दरकिनार किया जा रहा है, तो इस पे क्या वार्ड सदस्य आपके यहाँ काम नहीं करा रहे हैं या क्या बात है, मामला क्या है, क्या कहेंगे?
जहाँ तक काम करने की बात है हमारे वार्ड सदस्य के द्वारा, ये आपसे कहा गया है, हमारे पास ऐसा कोई शिकायत नहीं है।
जी। जी।
तो वार्ड सदस्य यदि काम करना चाहते हैं तो वार्ड सदस्य को काम करने का और मुखिया को काम करने का जिम्मेवारी नहीं है। हम लोग जनसेवक हैं, हम लोग काम करने के लिए अधिकृत नहीं हैं। कानूनी रूप से यह अवैध होता है। काम करता है सरकारी कर्मचारी अभिकर्ता के रूप में, तो वार्ड सदस्य का काम करने का कहाँ बात होता है और मुखिया का। रह रह गया फंडिंग का, तो मैं व्यक्तिगत रूप से खुलेआम आम सभा में, जनसभा में बराबर कहते रहा हूँ कि हमारे जो भी जनप्रतिनिधि महोदय कार्य करना चाहते हैं वह लेबर की बात जो है मनरेगा से कार्य प्रारंभ करें, हम उनको योजना दे रहे हैं, इसमें कतई कोई दिक्कत नहीं है। रह गई फिफ्टीन पंद्रहवीं वित्त का और षष्ठम का बात, तो उस संबंधित भी कार्य हो रहा है। इसका परिणाम है, आप मीडिया वाले से भी मेरा आग्रह है कि जो अधूरा नल जल है, किसी पर मेरा कोई टीका टिप्पणी नहीं, वार्ड नंबर पंद्रह आप जाकर देखिए फरंगपुर कर्जा में, वार्ड नंबर चार के पार्ट वन पार्ट टू जिसमें स्ट्रक्चर नहीं है, जिसमें आपको टंकी नहीं है, पाइप का फैलाव करा रहे हैं, बोरिंग डलवा रहे हैं। वार्ड नंबर सात को में कार्य करवा रहे हैं, पाँच में अब स्टार्ट करने जा रहे हैं। मैंने वार्ड नंबर तीन में काम किए हैं जो बालिका विद्यालय उच्च विद्यालय के प्रांगण में है। तो सभी जगह तो वार्ड के सदस्यों का देख रेख में, और हमारी चाह है कि सभी वार्ड सदस्य के साथ साथ बुद्धिजीवी जनता जागरूक रहे। जब जागरूक रहेंगे तो काम जागरूकता के तहत सही होगा, जागरूक नहीं रहेंगे तो काम गलत होता है।
अच्छा मुखिया जी, आप कह रहे हैं कि मुखिया या फिर वार्ड सदस्य काम नहीं करा सकते हैं। वार्ड सदस्यों का कहना है कि मुखिया जी खुद काम करा रहे हैं और हम लोगों को इग्नोर कर रहे हैं, तो इस पे आप क्या कहेंगे?
ये देखिए कौन वार्ड सदस्य कह रहे हैं, इस इस पर मेरा टिप्पणी नहीं है, चूँकि हमारे सामने ऐसा शिकायत नहीं है। नंबर दो कि कानूनी रूप से जब हम नहीं कर सकते हैं और सहयोगी, तो सहयोगी तो आम जनता है, वहाँ बहुत से जनता लोग के कार्य करा रहे हैं और जनता के देख रेख में हो रही है कि काम की गुणवत्ता में थोड़ा भी परेशानी हो आप लोग काम रोक दीजिएगा और संबंधित बीडीओ को, संबंधित डीएम साहब को लिखिए खुल के, यह मेरा फरमान है कि आप खुल के लिखिए, काम की गुणवत्ता पर ध्यान देने का काम मुखिया और वार्ड सदस्य का है।
अच्छा, समाधान यात्रा में धनडीहा विद्यालय को बहुत ही सुंदर बनाया गया, लेकिन आप ही के कुछ ग्रामीणों ने पीछे का प्रश्न दिखाया जिसमें ना पेंटिंग हुआ था, पीछे से सब टूटा फूटा था, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे, आखिर ऐसा क्यों हुआ?
देखिए, जिसकी जैसी भावना वैसा ही उसका विचार होता है। जब कार्य चल रहा है और यह दिखलाना कि पीछे बाकी है, मैं आपसे आज तेईस एक दो हज़ार तेईस को यह निवेदन करता हूं कि अभी आप जाकर के पीछे का भाग देखें, वह पेंटिंग हो चुका है। जब कार्य चल रहा है तो निश्चित रूप से कि जब हमारे कोई महान अतिथि आने वाले हैं, कोई संत मनीषी आने वाले, कोई बड़े राजनेता आने वाले हैं, उनकी अगुवाई में पहले आगे से आदमी करता है। यह अमूमन मानव का नेचर है, कार्य बाधित नहीं है। जैसे भोज में जब कड़ाही चल रहा है, हलवाई लगा हुआ है, तो पूरी घटने की सवाल बात उठाना बेतुका है। यह निगेटिव ब्रेन वाले कुछ हर जगह होते हैं। वैसे भी सज्जन को मैं अंतःकरण से उनको भी बधाई देता हूं कि इस तरह की आवाज़ उठाते रहें, कार्य में गुणवत्ता बढ़ती जाए, उनको संतोष होता रहे। जय संतोष।
अच्छा मुखिया जी, एक और मामला था जिसमें हम, चूँकि आप एक अच्छे जनप्रतिनिधि हैं और गंभीरता से हर सवालों का जवाब देते हैं, इसके लिए धन्यवाद आपको। आ, बहुत सारे बच्चे जो बता रहे थे कि आ, खेल जो खेल मैदान है उसको अतिक्रमण का शिकार बना दिया गया है, आ, तमाम लोग अतिक्रमण करके बैठे हुए हैं, खेलने में परेशानी हो रही है, इसके लिए बहुत जगह आवाज़ भी उठाया गया, आ, क्या कहेंगे इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, यह बालक उच्च विद्यालय का ज़मीन है और बालक उच्च विद्यालय के ज़मीन में जहाँ तक अतिक्रमण की बात है, कोई ज़मीन आपका अपना निजी ज़मीन है, जब इस तरह से छोड़ दीजिएगा तो उसका कोई ना कोई तो चारागाह बनाएगा। तो यह हमारे प्रधानाध्यापक महोदय जो बालक उच्च विद्यालय के हैं, उनका कर्तव्य बनता है। अब रह गया कि आप मुखिया हैं, तो जब ज़्यादा हस्तक्षेप करेंगे तो लोकल पॉलिटिक्स में हम के घेरे में आएंगे। वहीं पर आंगनबाड़ी का निर्माण मनरेगा के द्वारा हमने स्टार्ट किया, हमारे प्रधानाध्यापक महोदय के द्वारा उस पर आपत्ति उठाई गई जो कि मिसयूज जमीन था, फिर हमने छोड़ दिया। जब जिला प्रशासन स्वीकृति देगी तो बनेगा। तो निश्चित रूप से नवयुवकों की कुछ कठिनाइयाँ है, और उस कठिनाई के लिए मैं व्यक्तिगत रूप से जिला समाहर्ता महोदय से मौखिक रूप से कहा हूँ, उस पर उनका आश्वासन है कि ठीक है, आज समाधान यात्रा कर लेने दीजिए, छब्बीस जनवरी के बाद पुनः मिलिएगा, इस पर ठोस कदम उठाई जाएगी।
अच्छा, आगामी अभी छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस आने वाला है और संजोग से बसंत पंचमी भी उसी दिन आ रहा है, तो गणतंत्र दिवस के दिन आपकी कैसी तैयारी है, आपने क्या सोचा है?
देखिए, हमारा यह पुराना ट्रेडिशन है, आम जनता से इसका गवाही लीजिएगा, क्योंकि हम अपने बात से अपनी मुट्ठी मिट्ठी बात बोलेंगे। हर पंद्रह अगस्त और हर छब्बीस जनवरी को, हर पंद्रह अगस्त को जो हमारी स्कूल के यानी पंचायत के अंदर में स्कूल में जो टॉपर होते हैं, जो विभिन्न विभिन्न योग्यता में रखते हैं, उनको चयनित किया जाता है, उनको सम्मानित किया जाता है। पिछले बार पंद्रह अगस्त को भी किए हैं, इस बार भी बहुत से लोगों को जो हमारी व्यक्तिगत क्षमता है, सभी जनप्रतिनिधियों के उपस्थिति में उनके कर कमलों द्वारा उन उन लोगों को, उन सम नौजुवकों को, उस वृद्ध को, उस महादलित वृद्ध को सम्मानित करने का कार्यक्रम है। और आगे ठोस ज़्यादा हम अभी नहीं कहेंगे। और रह गया पदाधिकारी महोदय का, प्रखंड विकास पदाधिकारी महोदय से भी बात है, उनकी व्यस्तता है, संभव होगा वो जुट जाएंगे, नहीं संभव होगा तो क्रिया नहीं रुकेगी, कार्य होता रहेगा। हमारे यहाँ का जो पंचायत के जो बड़े बुजुर्ग रहेंगे, बुद्धिजीवी रहेंगे, उनके कर कमलों के द्वारा उन लोगों को सम्मानित करने की कार्यक्रम है। यह कार्यक्रम जनता के बीच में होता है, ठोस पहल होता है। रह गया कार्य की एक साल के तो हमसे पूछने के बजाय और जनप्रतिनिधि से पूछने के बजाय जनरल पब्लिक से जब पूछिएगा, गरीब गुरबों से पूछिएगा, तो उसका तहकीकात पता लगेगा कि इस पंचायत का क्या विकास है, उसका कसौटी वो कर सकते हैं, मैं नहीं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको। तो आप देख रहे थे धीरेन्द्र प्रताप सिंह हैं, कारू सिंह के नाम से लोग जानते हैं। हालांकि चर्चा तो लगातार इनकी हुआ करती है कि प्रखर समाज सेवी हैं और अभी आपने देखा एक अच्छे जननेता के रूप में उभर के सामने आए हैं। चुनाव जीते हैं और चुनाव जीतते ही ज़बरदस्त तैयारियों के साथ अपने पंचायत में कूद पड़े हैं। विकास कैसे हो, बस एक ही मुद्दा इनका रहता है। रही बात कुछ नाराज़गी की जो फ़ोन के द्वारा मुझे जानकारी हुई, हालांकि मुखिया जी को इसकी कोई सूचना नहीं है। इन्होंने कहा कि कोई हमसे नाराज़ नहीं है, यदि इस तरह का कथाकथी कुछ लोग होंगे तो हमको नहीं पता है, आ, लेकिन किसी की कोई भी समस्या होगी तो हमसे ज़रूर कह सकता है। निश्चित तौर से एक मुखिया होने के नाते हम उनका इस तरह लगातार अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए कारू सिंह जी जो कि यहाँ के मुखिया है धनडीहा पंचायत के, लगातार तत्परता से हैं।
तो इस तरह।
आपने देखा 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के अवसर पर तमाम जनप्रतिनिधियों के हाथ से उन तमाम अच्छे अच्छे जो युवा खेल में या और जिस जो अपने आप की ये किए हैं तो उन लोगों को सम्मानित करने का भी इन्होंने बहुत अच्छा स्वरूप प्रारूप तैयार किया है। तो लगातार अपने कर्तव्य को समझते हैं और ईमानदारी पूर्वक अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हैं।
जैसे कि विद्यालय पे भी मैंने इनसे क्वेश्चन किया तो बहुत ही अच्छा इन्होंने सवाल का जवाब दिया कि देखिए कार्य बाधित रुका नहीं था, ख़त्म नहीं हो गया था, कार्यक्रम चल रहा था और जो भी वहाँ विकास का कार्य है वो चल रहा था। तब तक डेट आया तो निश्चित तौर से थोड़ा सा आगे का किया गया, पीछे थोड़ा सा बच गया था, अभी वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो काम खत्म होने के बाद किसी चीज़ का नेगेटिविटी देखा जाता है, नहीं तो जब काम चल रहा है तो निश्चित तौर से पूरा होगा ही। जब काम बंद हो जाए और तब वो पूरा ना हो तब वो माइनस पॉइंट हो सकता है। तो देखते रहिए इस तरह धनडीहा पंचायत के लगातार खबरों को हम दिखाते रहेंगे।
अब ये जो कार्य किए हैं उनको भी सम्मानित करेंगे, हमारी पंचायत की है।
जी
यह फूलों का बाग है,
आप देख सकते हैं, थोड़ा सा इसको क्लोज कीजिए।
बहुत ही सुंदर
और फूल का बगीचा, आ, बहुत ही सुंदर तरीके से फूल का बगीचा लगाया गया है इनके पंचायत में, कहीं ना कहीं सम्मान के पात्र है। ऐसे लोगों को ये 26 जनवरी के दिन गणतंत्र दिवस के अवसर पर इन लोगों को सम्मानित करने का इन्होंने जो बीड़ा उठाया है, आप देख सकते हैं कितना सुंदर इन्होंने फूल का बगीचा बनाया है, लगाया है। और संजोग बनता है तो इसका पूरा क्लिप भी हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। तो देखते रहे इस तरह के तमाम धनडीहा पंचायत के विकास कार्यों को दिखाते रहेंगे। अ, कैमरा पर्सन रजनीश के साथ मैं अशोक तिवारी, thank you.